Hello everyone, welcome to Doubtnut and welcome to your IT class. तो बच्चों, मेरा नाम है आकर्ष और मैं आपका कंप्यूटर एजुकेटर। तो आज हम पार्ट ए Employability Skills की यूनिट नंबर 5 Green Skills डिस्कस करेंगे और इस यूनिट को हम एक ही लेक्चर में कंप्लीट कर लेंगे। बहुत ही सिंपल है और एग्जाम के अंदर आपको 3 से 4 मार्क्स के क्वेश्चन इस यूनिट से मिलेंगे। तो अगर आप ये यूनिट कवर कर लेते हैं, अच्छे से पढ़ लेते हैं, तो आपको 3 से 4 मार्क्स आपके एग्जाम के अंदर पक्के हो जाएंगे। तो चलिए तो देखते हैं इस यूनिट के अंदर हमें पढ़ना पढ़ना क्या क्या पढ़ना है। तो अगर हम बात करें तो हमें दो सेशन है, दो टॉपिक्स हमें जो आज स्टडी करने हैं, सोसाइटी एंड इन्वायरमेंट और आवर रोल इन सस्टेनेबल। ठीक है, तो बच्चों इस टॉपिक के अंदर हमें डिस्कस क्या करना है इस यूनिट के अंदर, Green Skills से नाम थोड़ा क्लियर हो रहा होगा। इसमें हम थोड़ी बात करेंगे इन्वायरमेंट के बारे में, डेवलपमेंट के बारे में, कि हम डेवलपमेंट करते हैं तो इन्वायरमेंट पे क्या इफेक्ट आता है। जब हम डेवलप करते हैं किसी चीज़ को, डेवलपमेंट करते हैं अपने कंट्री के अंदर या सिटी के अंदर, तो क्या आपका चेंजमेंट आता है इन्वायरमेंट के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं सबसे पहले सोसाइटी एंड इन्वायरमेंट। देखिए, जब भी कहीं डेवलपमेंट होता है तो ज़रूरी ये बात है कि डेवलपमेंट कहाँ कहीं भी हो रहा होगा, जिस जगह भी हो रहा होगा, वहाँ कुछ ना कुछ नई चीज़ें हो रही होंगी, तो इन्वायरमेंट में पॉल्यूशन भी इंक्रीज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जब कोई चीज़ नई बिल्डिंग से आप समझ ले एग्जाम्पल के तौर पे कि कहीं बिल्डिंग बन रही है, ठीक है, कहीं फ्लाईओवर बन रहा है, कहीं रेलवे ट्रैक बन रहे हैं, तो कहीं ना कहीं डेवलपमेंट हो रहा है, तो उसमें कहीं ना कहीं हमारे इन्वायरमेंट को भी इफेक्ट पड़ रहा है, हमारे इन्वायरमेंट के अंदर पॉपुलेशन इंक्रीज कर रहा है। तो हमारी सोसाइटी जहां हम रहते हैं, हम इस अर्थ पे रहते हैं हम सब लोग, तो इस अर्थ पे हम डेवलपमेंट कर रहे हैं और डेवलपमेंट की वजह से क्या हो रहा है बेटा, कहीं ना कहीं इन्वायरमेंट के अंदर पॉपुलेशन इंक्रीज हो रहा है और हम नेचुरल रिसोर्सेज का भी यूज़ कहीं ना कहीं कर रहे हैं। तो अगर यहाँ बात करें तो डेवलपमेंट तो स्टेज है जो कि होता रहेगा, ठीक है, डेवलपमेंट तो होता रहता है, उसकी वजह से पॉपुलेन, पॉपुले-, अ, पॉल्यूशन भी इंक्रीज होती रहती है। अगर हम बात करें यहाँ पे कि सोसाइटी में क्या इफेक्ट है, जैसे यहाँ पे लिखा है over the year with economic development, जब हम इकोनॉमिक डेवलपमेंट करते हैं there has been increase in environment pollution. बिल्कुल, जब डेवलपमेंट होगा तो पॉल्यूशन तो इंक्रीज होगा। कोई भी एग्जांपल ले लीजिए आप, अगर हम एग्जांपल की बात करें कि जब आप एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर में लें तो एग्रीकल्चर में क्या होता है बच्चों कि जब क्रॉप्स ग्रो करी जाती है तो वहां पे कुछ ना कुछ पेस्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स डाले जाते हैं क्रॉप्स में, ठीक है, तो जिसकी वजह से हमारी सॉइल जो होती है उसमें सॉइल डिग्रेडेशन होता है, मतलब सॉइल के जो न्यूट्रिशंस होते हैं वो खत्म होने लगते हैं ओवर अ टाइम। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे लिखा है with the introduction of high input agriculture, जहां पे हाई एग्रीकल्चर हो रहा होगा, ज्यादा पैदावार की जा रही होगी, क्रॉप्स की ज्यादा पैदावार की जा रही होगी, मतलब जहां पे हाई एग्रीकल्चर हो रहा होगा तो we can grow more food by using Fertilizers and pesticides and hybrid crops. तो ये हम फर्टिलाइजर या पेस्टिसाइड्स या हाइब्रिड क्रॉप्स का जहां यूज करते हैं तो क्या होता है, इससे तो इससे तो क्रॉप्स तो ग्रो करती है नंबर ऑफ, ठीक है, क्रॉप्स तो ज़्यादा ग्रो करती हैं, बट हमारी सॉइल कहीं ना कहीं डिग्रेड हो रही होती है, मतलब सॉइल्स की जो क्वालिटी है वो कम हो रही होती है। तो क्या हो रहा है कि डेवलपमेंट की वजह से, डेवलपमेंट की वजह से ज़्यादा चीज़ों का डेवलपमेंट करने की वजह से हमारा इन्वायरमेंट क्या बच्चे कर रहा है, अफेक्ट कर रहा है। हमारी इन्वायरमेंट अफेक्ट करेगा तो हमारी सोसाइटी जिसमें हम रहते हैं वो भी अफेक्ट करेगी, ठीक है। But it is led to a soil and environment degradation. बिल्कुल कि जब आप पेस्टिसाइड या हाइब्रिड क्रॉप या फर्टिलाइजर का यूज करते हैं एग्रीकल्चर में तो कहीं ना कहीं सॉइल्स का डिग्रेडेशन और इन्वायरमेंट को हार्म पहुंचा रही होती है, ठीक है। तो हमें बेटा कुछ प्लान करने पड़ते हैं। We need to plan the use of resources in sustainable manner. कि हमें जो रिसोर्सेज है तो हमें ऐसे प्लान करना पड़ता है कि हमारे जो रिसोर्सेज हैं और जो डेवलपमेंट हम कर रहे हैं, ठीक है, उसको इस तरह से करना पड़ता है कि उसका जो इफेक्ट है वो इन्वायरमेंट पे ज़्यादा ना पड़े और जो रिसोर्सेज है उनको हम कम से कम यूज़ कर सके, कि आने वाली जनरेशन, जो आने वाली जनरेशन है वो उस रिसोर्सेज का यूज़ कर पाए जो हम आज के टाइम पे कर रहे हैं। तो सस्टेनेबल का मतलब यही है कि हमको डेवलपमेंट इस तरह से करना है, इस प्लान के साथ करना है कि जो रिसोर्सेज आज के टाइम पे अवेलेबल हैं उन रिसोर्सेज का फ्यूचर जनरेशन भी उसका यूज़ कर पाए, उनके लिए वो अवेलेबल रहें, so that we are and our future generation can enjoy good environment. तो जब हम सोसाइटी के अंदर डेवलपमेंट करेंगे तो हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमारा डेवलपमेंट सस्टेनेबल होना चाहिए। इट मींस कि जो रिसोर्सेज हम यूज़ कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं आने वाली फ्यूचर जनरेशन के लिए भी अवेलेबल रहें, वो भी उनका एंजॉय कर सके, उनका यूज़ कर सके और हम कम से कम इन्वायरमेंट को अफेक्ट करें अपने डेवलपमेंट के टाइम पे। तो ये बात आई थिंक क्लियर हो गई हो। अब यहां पे एक बात आती है, व्हाट इज सस्टेनेबल डेवलपमेंट। अभी मैंने आपको बताया कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट एक वो डेवलपमेंट होता है जब हम डेवलप तो करते हैं बट रिसोर्सेज को अपनी नीड के अकॉर्डिंग, ज़्यादा एक्स्ट्रा रिसोर्सेज को यूज़ नहीं करते हैं, कि रिसोर्सेज को एक प्रॉपरली प्लान तरीके से यूज़ करते हैं कि वो रिसोर्सेज जो आज अवेलेबल हैं उनको इस तरह से यूज़ किया जाए कि वो आगे चल के फ्यूचर जनरेशन के लिए भी अवेलेबल रहें और वो भी उनका एंजॉयमेंट एंजॉय कर सके उस रिसोर्सेज का जो कि अवेलेबल है, जो कि हमें नेचुरल रिसोर्सेज मिल रहे हैं। तो ये डेफिनेशंस आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है कि sustainable development is a development that meets the need of the needs of present. Present की नीड तो पूरी कर रहे हैं without compromising the ability of future generation, बिना कॉम्प्रोमाइज किए फ्यूचर जनरेशन के लिए। मतलब हम जो रिसोर्सेज हैं, जो डेवलपमेंट हम कर रहे हैं, वो हम तो यूज कर रहे हैं, बट बिना किसी कॉम्प्रोमाइज के, मतलब कि अगर हमारी आने वाली जनरेशन है वो भी इन रिसोर्सेज का यूज कर पाए प्रॉपरली तरीके से, to meet the their own needs. तो उनके लिए भी अगर रिसोर्सेज अवेलेबल रहेंगे तो वो भी अपना कहीं ना कहीं डेवलपमेंट करेंगे आगे चल के, तो उनको भी बेनिफिट होगा कहीं। तो इस तरह का डेवलपमेंट हमें करना पड़ता है, इस तरह के प्लान बनाने पड़ते हैं। तो कहीं भी डेवलपमेंट हो रहा होता है तो कुछ प्लान्स होते हैं कि भाई कम से कम रिसोर्सेज का यूज़ किया जाए, रिसोर्सेज का लॉस ना किया जाए जो रिसोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं, क्योंकि आने वाली जनरेशन के लिए भी वो रिसोर्सेज होने चाहिए। ठीक है। The concept of sustainable development can be interpreted in many different ways. देखिए, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट है वो उसको हम बहुत तरह से समझ सकते हैं, बहुत तरह से इंटरप्रेट किया जा सकता है कि किस क्या कहां कहां पे कहां कहां पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट की हमें बातों का ध्यान रखना पड़ता है। But at it is a core is an approach to develop that looks to balance different and often competing needs against the awareness of the environmental and social and economical limitation we as face society. देखिए, सोसाइटी में जब डेवलपमेंट होता है तो हमें एक बात का ध्यान रखना होता है कि हमें लोगों को अवेयरनेस भी बतानी पड़ती है कि जब हम कुछ डेवलप कर रहे हैं या कोई डेवलपमेंट हो रहा है तो लोगों को अवेयरनेस बतानी पड़ती है कि इसका इकोनॉमिकल इफेक्ट क्या होगा, इसका इन्वायरमेंटल इफेक्ट क्या होगा जब ये डेवलपमेंट होगा। ठीक है, क्या ये डेवलपमेंट सस्टेनेबल है, कितने रिसोर्सेज इसमें यूज किए जाएंगे। तो डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी से डिफरेंट डिफरेंट तरीके से हम इंटरप्रेट कर सकते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट को। ठीक है, तो हमें जब भी डेवलप करें तो हमें इस तरह की अप्रोच रखनी होती है कि जिसके थ्रू हम सब कुछ बैलेंस कर सके, बैलेंसिंग में चले, ना कोई ज्यादा हो ना कुछ कम हो। तो बैलेंस में होना चाहिए कि ऐसा डेवलपमेंट हो कि जो बैलेंस हो रहा हो, जिसमें इन्वायरमेंट को ज्यादा हार्म ना हो रहा हो, रिसोर्सेज को लॉस ना हो रहा हो, इकोनॉमिकल ग्रोथ भी ठीक हो, ठीक है, इन्वायरमेंटल ग्रोथ भी ठीक हो और सोसाइटी बैलेंस में रहे। तो इस सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर ये कॉन्सेप्ट आता है। तो एग्जाम के अंदर आप ये डेफिनेशन यूज कर सकते हैं अगर आपसे पूछा जाए कि व्हाट इज सस्टेनेबल डेवलपमेंट। ठीक है, अब आगे चलते हैं। अब आगे क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है। देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट की इंपॉर्टेंस क्या है, यहां पे मैंने तीन पॉइंट लिखे हुए हैं। देखिए, जब भी डेवलपमेंट होता है, कहीं भी डेवलपमेंट होता है तो क्या होता है, रिसोर्सेज का यूज बहुत किया जाता है। ठीक है, तो यहां पे यही बात लिखी है कि economic development is using up resources of the world so quickly, so future generation, the young people of the world would have serious environmental problems, ठीक है, much worse than lose that we are facing at present.
देखिए अभी भी इस टाइम पे भी हम बहुत सारी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं रिसोर्सेज को लेकर। रिसोर्सेज हमारे पास कम पड़ रहे हैं, ऐसा अगर हम बात करें रिसोर्सेज हमारे पास कम पड़ रहे हैं, तो देखिए अगर हम बैलेंस के बैलेंसिंग में अगर हम डेवलपमेंट कर रहे हैं और रिसोर्सेज का प्रॉपर तरीके से यूज़ नहीं करेंगे, उसको लॉस करते रहेंगे, ठीक है, ज़्यादा ज़्यादा रिसोर्सेज का यूज़ करेंगे, तो हमारी आने वाली जो फ्यूचर जनरेशन है वो रिसोर्सेज का यूज़ नहीं कर पाएगी। तो जो प्रॉब्लम आज हम फेस करने के कर रहे हैं वो प्रॉब्लम आगे चल के और बढ़ जाएगी फ्यूचर की जनरेशन के लिए, क्योंकि सारे रिसोर्सेज अगर हम खत्म कर देंगे तो आने वाली जनरेशन के लिए क्या बचेगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंस है सस्टेनेबल डेवलपमेंट की कि आपको इस तरह से डेवलपमेंट करना है कि आपके रिसोर्सेज, आपको सारी चीज़ों को बैलेंस में रखना है, ठीक है, clear. Now with increasing population and income consumption of goods is increasing day by day. बिल्कुल बात है कि भाई जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ रही है, इनकम बढ़ रही है, तो जो गुड्स है, जो सामान है, उसकी कंजप्शन भी बढ़ रही है, वो ज़्यादा कंज्यूम किया जा रहा है मार्केट के अंदर, ठीक है। This has led to increase in production and utilization of natural resource. बिल्कुल, जब मार्केट में किसी चीज़ की डिमांड ज़्यादा होगी तो उसको बनाने के लिए ज़्यादा रिसोर्सेज यूज होंगे, तो इससे क्या हो रही है कि जो नेचुरल रिसोर्सेज है उनका ज़्यादा यूज किया जा रहा है। तो पॉपुलेशन एक फैक्टर है, पॉपुलेशन एक फैक्टर है जिसकी वजह से सस्टेनेबल डेवलपमेंट है वो हो नहीं पा रहा प्रॉपर, क्योंकि population day by day increase होती जा रही है। अब उस पॉपुलेशन को डिमांड पूरी करने के लिए हम नेचुरल रिसोर्सेज का यूज ज़्यादा कर रहे हैं, जो कि डे बाय डे क्या हो रहे आ रहे हैं, डिक्रीज होते जा रहे हैं, खत्म होते जा रहे हैं, और वो कहीं ना कहीं एक इफेक्ट कर रहे हैं आने वाली फ्यूचर जनरेशन को, ठीक है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट है कि जो पॉपुलेशन बढ़ रही है उसके लिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट भी इंपॉर्टेंस रखती है। Society must thus change the development strategy to new way development will not destroy the environment. तो सोसाइटी को अब अपने डेवलपमेंट में कुछ ना कुछ चेंज करना पड़ेगा, इस तरह से स्ट्रेटजी या इस तरह से प्लान बनाने पड़ेंगे कि कहीं भी एनवायरनमेंट का इफेक्ट, एनवायरनमेंट पे ज़्यादा इफेक्ट ना हो। अगर ऐसा होगा तो आने वाली जो फ्यूचर जनरेशन है वो खतरे में रहेगी, ठीक है, क्योंकि इसके बाद रिसोर्सेज नहीं होंगे, एनवायरनमेंट एनवायरनमेंट हमारा गंदा हो जाएगा, ठीक है, क्लीन नहीं रहेगा हमारा एनवायरनमेंट, तो कैसे हम सर्वाइव करेंगे, कैसे हम सर्वाइव करेंगे। तो सोसाइटी को इस तरह से प्लान बनाने पड़ेंगे, स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी कि हमारा जो डेवलपमेंट हो वो सस्टेनेबल हो, ठीक है, उसमें ज़्यादा लॉस ना हो किसी भी चीज़ का, सब चीज़ें क्या हो, बैलेंस में हो। This form of sustainable development can only be brought about the each individual practice a sustainable lifestyle. अब इस सस्टेनेबल डेवलपमेंट को अचीव कैसे किया जा सकता है? तो ये अचीव कैसे किया जा सकता है कि हम सब मिल के अगर अपनी लाइफ स्टाइल को सस्टेनेबल बना ले, कि हम लिमिटेड चीज़ों को यूज़ करें, ठीक है, चीज़ों की बर्बादी ना करें, जिसे हम बोलते हैं ना चीज़ों की रिसोर्सेस हमें मिले हैं, नेचुरल रिसोर्सेस, अगर हम इसको डिस्ट्रॉय ना करें, उनकी बर्बादी ना करें, तो हम ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट को अचीव कर सकते हैं और हमारी फ्यूचर की आने वाली जनरेशन्स के लिए हम उनके लिए रिसोर्सेज बचा सकते हैं कि वो उसका भी वो भी इंजॉय कर पाए हैं। ठीक है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो जहां की वजह से मतलब आने वाले फ्यूचर इन्वायरमेंट अफेक्ट हो रहा है, ठीक है, रिसोर्सेज की कमी हो रही है, तो अगर उनको हमें प्रोटेक्ट करना है तो इसलिए हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट जरूर चाहिए होगा। ठीक है, ये बात आपको क्लियर हो गई होगी I think. Now अब क्या आती प्रॉब्लम्स क्या है सस्टेनेबल डेवलपमेंट में, कि जब सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता है, जब हम करते हैं तो उसमें मेजर फैक्टर क्या है प्रॉब्लम आने में। तो मेजर फैक्टर जो तीन यहाँ पे फूड, वाटर और फ्यूल, ये तीन मेजर फैक्टर हैं जो कि प्रॉब्लम फेस किए जाते हैं जब सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात होती है। सबसे पहला फूड। देखिए फूड फैक्टर जो है, amount of rich fertile land needed to grow crops such as wheat, rice etcetera. बिल्कुल अगर आपको क्रॉप्स ग्रो करनी है अच्छी क्वालिटी की या ज़्यादा क्वालिटी की, तो क्या होगा, आपको ह्यूज अमाउंट ऑफ लैंड चाहिए होगा कि भाई ज़्यादा लैंड चाहिए होगा, और ऐसा लैंड चाहिए होगा जिसकी सॉइल क्या हो, ज़्यादा फर्टाइल हो, ज़्यादा फर्टाइल हो। ठीक है, is becoming less as we are using up more and more land for the purpose. देखिए क्या होता है, सॉइल की क्वालिटी टाइम के अकॉर्डिंग डिग्रेड होने लगती है कि अगर हम उसको ज़्यादा यूज कर रहे हैं तो उसकी सॉइल की क्वालिटी क्या होगी, डिग्रेड होने लगेगी। तो आने वाले आगे के समय में उस पर फर्टिलाइजेशन, उस पर क्रॉप नहीं ग्रो की जा सकती, उस पर खेती नहीं की जा सकती, क्योंकि जब सॉइल में क्वालिटी नहीं बचेगी, न्यूट्रिशन नहीं बचेंगे तो ग्रो क्या करेंगे। ठीक है, तो फूड भी एक मेजर फैक्टर है। Soil nutrients are also getting depleted and lots of chemical are spoiling the soil due to chemical fertilizer. देखिए अब वर्ल्ड में पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है तो फूड की डिमांड भी ज़्यादा बढ़ रही है। अब फूड को बढ़ाने के लिए कुछ फर्टिलाइजर, केमिकल्स, पेस्टिसाइड्स का यूज़ किया जा रहा है, जिससे क्या हो रहा है, सॉइल की क्वालिटी कम हो रही है, जिससे कि वो सॉइल आगे चल के किसी भी लायक नहीं बचेगी, किसी भी काम के नहीं बचेगी। ठीक है, तो इससे क्या हो रहा है कि ये प्रॉब्लम फेस करी जा रही है सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर। तो फूड भी एक बड़ा फैक्टर है, प्रॉब्लम बना हुआ है सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर। वाटर, अब देखिए भाई वाटर बहुत ही कम है पीने के लिए, धीरे धीरे वाटर भी, फ्रेश वाटर जो है वो हमारा धीरे धीरे खत्म होता जा रहा है। तो अब उसके ऊपर से क्या कर रहे हैं लोग, वाटर को पॉल्यूट भी कर रहे हैं, उसमें गार्बेजेस डंप कर रहे हैं, ठीक है, फ्रेश वाटर के अंदर। तो वाटर भी एक क्या फैक्टर बना हुआ सस्टेनेबल डेवलपमेंट के, क्योंकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट में सारी चीजें बैलेंसिंग में होनी चाहिए। अब बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं, वाटर की कमी हो रही है, तो रिसोर्सेज की कमी भी हो रही है, क्योंकि हमने रिसोर्सेज को इतना यूज कर लिया या इतना बेकार कर दिया है उनको कि हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट को अचीव नहीं कर पा रहे कहीं ना कहीं। तो वाटर भी हमारा क्या बना हुआ है, एक फैक्टर है। We use fresh water from rivers, ponds for drinking and cleaning, but dump garbages into them. बिल्कुल हम पीने के लिए भाई रिवर से या पॉन्ड, तालाब से पानी लेते हैं, ठीक है, बट उसमें गार्बेज भी डंप कर रहे हैं, गार्बेज भी उसमें डाल रहे हैं।
The rivers and ponds are getting polluted. Rivers और पॉन्ड्स क्या हो रही हैं, पॉल्यूटेड हो रही हैं। This way after several years we we will have no clean water for use. बिल्कुल हम क्या कर रहे हैं, रिसोर्सेज का गलत तरीके से यूज कर रहे हैं। वाटर भी एक नेचुरल रिसोर्स है, ठीक है, तो वाटर तो हमारे लिए बहुत नीड है भाई, बिना वाटर के तो हम रह नहीं सकते। तो वाटर को यूज तो कर रहे हैं बट उसको पॉल्यूट भी कर रहे हैं, तो ये भी एक बड़ा फैक्टर है, प्रॉब्लम बना हुआ है सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर कि जो वाटर है उसको हम कैसे बचाएं, कैसे उसको प्रोटेक्ट करें, ठीक है, कि आगे आने वाली जनरेशन के लिए भी वाटर अवेलेबल रहे, क्लीन और फ्रेश रहे, उसको पॉल्यूट होने से ना बचाएं। तो ये भी एक बड़ा फैक्टर वाटर भी प्रॉब्लम है सस्टेनेबल डेवलपमेंट के। फ्यूल, ठीक है, we are using lot of wood from trees as fuel and construction of homes and furniture. बिल्कुल देखिए वुड्स का यूज कर रहे हैं हम घर बनाने के लिए, ठीक है, वुड्स भी हमारे तरीके के रिसोर्स है जो नेचुरल रिसोर्सेज है, तो घर बनाने के लिए या <coughs> फ्यूल की तरह भी यूज कर रहे हैं, कई जगह फ्यूल की तरह भी यूज किया जाता है, ठीक है, ट्री से। तो as more and more trees are being cut, ज्यादा ट्रीज कट किए जा रहे हैं वुड्स का यूज करने के लिए, it is affecting the climate of the place and extreme weather condition. देखिए जब प्लांट कटिंग या ट्री कटिंग होती है तो कहीं ना कहीं हमारे क्लाइमेट को अफेक्ट पड़ता है, एनवायरमेंट को अफेक्ट पड़ता है, ठीक है। Such as flood, extreme cold, heat are seen in the many places which affect the people living there. बिल्कुल कि भाई हम रिसोर्सेज का ओवर यूज कर रहे हैं, जो हमें रिसोर्सेज मिले हैं, हमें वुड का, हम ट्री कटिंग कर रहे हैं, रिसोर्सेज तो अवेलेबल है, उनका इतना ज्यादा यूज कर रहे हैं कि उससे क्या हो रहा है, क्लाइमेट में चेंज में इफेक्ट पड़ रहा है। क्लाइमेट चेंज में इफेक्ट पड़ेगा तो हमारी लिविंग, लिविंग लाइफ पे इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है, तो हम जैसे रह रहे हैं उस पर इफेक्ट पड़ेगा। तो हम रिसोर्सेज का ओवर यूज कर रहे हैं, हम रिसोर्सेज का क्या कर रहे हैं, ओवर यूज कर रहे हैं। तो ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं हम जब सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करते हैं, ठीक है। तो आई थिंक ये पॉइंट्स क्लियर होंगे आपको। नाउ मूव फर्दर। अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर आता क्या क्या कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या क्या इंक्लूड करता है, ठीक है। अगर हम बात कर रहे हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तो क्या क्या इंक्लूड होता है उसमें, देखिए कुछ पॉइंट्स है। Reducing excessive use of resource, बिल्कुल सस्टेनेबल डेवलपमेंट की जब बात होती है तो हम ये बात को ध्यान में रखते हैं कि जो रिसोर्सेज हैं उनका ज्यादा यूज ना करें, एक्सेसिव यूज ना करें, जितना नीड हो उतना ही यूज करें, उससे ज्यादा का यूज ना करें। एंड एनहेंसिंग रिसोर्स कंजर्वेशन, और जो रिसोर्स कंजर्वेशन है, ठीक है, जो रिसोर्सेज को कंजर्व करने के तरीका है उसको भी एनहेंस करें कि कैसे हम रिसोर्सेज को बचा सकते हैं आने वाले समय के लिए, टाइम के लिए, ठीक है। Recycling, reuse of waste material, बिल्कुल रीयूज रिसाइकलिंग वर्ड आपने सुना होगा कि हम क्या कर रहे हैं, जो वेस्ट मटेरियल है जैसे प्लास्टिक बॉटल है तो उसको रिसाइकल किया जा सकता है, ठीक है, रिसाइकल किया जा सकता है, क्लियर। तो हम रिसाइकलिंग पे भी बड़ा ध्यान दे रहे हैं, रीयूजिंग पे भी ध्यान दे रहे हैं। Scientific management of renewable resources specially bio resources, और जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं उनको हम साइंटिफिकली के तरीके से मैनेज कर रहे हैं। जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं, जो कि बायो रिसोर्सेज है ज़्यादातर, जो कि हमें नेचुरल से मिलने वाले रिसोर्सेज हैं, उनको हम मैनेज करने के लिए साइंस का यूज़ कर रहे हैं कि कैसे इनको बचाया जा सकता है, कैसे इनको मैनेज किया जा सकता है। Planting more trees, green grassy patches, trees to be interspread between the concrete buildings. बिल्कुल कि हम ट्रीज को प्लांट कर रहे हैं, अगर ट्रीज प्लांट करेंगे, ठीक है, तो हमारा इन्वायरमेंट कहीं ना कहीं सही रहेगा, क्योंकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात यही है कि इन्वायरमेंट भी अफेक्ट नहीं होना चाहिए, बैलेंस में रहना चाहिए। तो हम अगर डेवलपमेंट कर रहे हैं, अगर हम 100 पेड़ काट रहे हैं तो हमको 1000 पेड़ लगाने भी चाहिए, ठीक है, तो इससे बैलेंस बना रहेगा हमारे इन्वायरमेंट के अंदर। तो more and more trees planting भी हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर इंक्लूड होता है। Using more environment friendly materials, biodegradable materials, हम ऐसे मटेरियल्स का यूज करते हैं कि जो कोई इन्वायरमेंट फ्रेंडली हो और बायोडिग्रेडेबल मटेरियल हो, ठीक है, जो कि हमारे डिस्ट्रॉय किए जा सकते हो बड़े आसानी से, ठीक है, जो कि इन्वायरमेंट को अफेक्ट ना करे। Use of technologies which are environmental friendly based on efficient and use of resource, कि हम ऐसी टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं कि जो एनवायरमेंटल फ्रेंडली होनी चाहिए, इको फ्रेंडली होनी चाहिए। तो आजकल इको फ्रेंडली वर्ल्ड का भी नाम सुना होगा कि ऐसा प्रोडक्ट्स हैं जो कि हमारे अर्थ या एनवायरमेंट को कहीं अफेक्ट नहीं करे, इको फ्रेंडली है। तो ये सारी चीज़ें सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर इंक्लूड की जाती हैं, तभी आप ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या कर सकते हैं, अचीव कर सकते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट्स अगर एग्जाम्स के अंदर पूछे जाए तो आप यू कैन राइट पॉइंट्स, ठीक है, आप ऐसे पॉइंट्स लिख सकते हैं, सिंपल से पॉइंट है ना। अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स क्या क्या है, देखिए ये एक बहुत इंपॉर्टेंट, इससे क्वेश्चंस आ सकता है। देखिए क्या हुआ कि न्यूयॉर्क में एक समिट हुई थी, इस बात को समझिएगा, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में इसमें 17 गोल्स आते हैं, 17 गोल्स आते हैं। और इसका मतलब क्या है, ये गोल्स चाहता क्या है, ये चाहता है लोगों के बीच में पीस एंड प्रॉस्पेरिटी, इन्वायरमेंट हमारा अच्छा रहे, हमारी सब लोग जो अर्थ पे रह रहे हैं वो सब एक शांति तरीके से एक प्रॉस्पेरिटी लाइफ जिए, ठीक है, सही तरीके से अपनी लाइफ काटें, रिसोर्सेज का यूज करें और इन्वायरमेंट को पॉल्यूटेड होने, पॉल्यूट होने से भी बचाएं। तो ये क्या है, सोसाइटी टाइप का है, ठीक है। इसका एजेंडा क्या है, इसका एजेंडा ये, ये है कि 2030 तक हमें सारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो गोल्स हमें दिए गए हैं इस सोसाइटी के अंदर उन्हें अचीव करना है 2030 तक, जितनी भी कंट्रीज हैं, जितनी भी कंट्रीज हैं, ठीक है। अब इसमें बात करते हैं कि ensure that all people enjoy peace and prosperity, the sustainable development goals were were launch at United Nation, USA में लॉन्च किया गया था sustainable development summit in New York in 2015। यह भी याद रखिएगा कि जो गोल है, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, इसको कब लॉन्च किया गया था, 2015 में न्यूयॉर्क के अंदर।
Forming that 2030 agenda for sustainable development, it has set the target that countries have to should work toward achieve 2030. अब कुछ गोल्स थे सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर, कुछ गोल्स दिए गए थे। इस सोसाइटी ने क्या टारगेट सेट किया कि 2030 तक हम सारी कंट्रीज को, सारी कंट्रीज को ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट टारगेट अचीव करना है। अगर ये अचीव कर लेते हैं तो हम अपने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करेंगे, अपने रिसोर्सेज को प्रोटेक्ट करेंगे। तो गोल्स की बात करेंगे आगे, ठीक है। The 17 SDG have been made with the aim to take care of important, important facing business, governments, society. तो ये 17 गोल्स बनाए गए, क्या इशू हम बिजनेस के अंदर, क्या इशू गवर्नमेंट फेस कर रही, क्या इशू सोसाइटी फेस कर रही है, सोसाइटी फेस कर रही है, ठीक है, उसको ध्यान रखते हुए some of these issues are poverty, gender equality, way water use, energy, climate change, biodiversity, ये सब गोल्स हैं। इन सब बातों पे गोल्स रखे गए हैं कि ये सारी चीजें जो फेस कर रहे हैं हम, इशू फेस कर रहे हैं, इन पे हमको गोल सेट करने हैं और इस गोल्स के अंदर टारगेट्स हैं कि वो अचीव करने हैं कि जेंडर इक्वालिटी होनी चाहिए 2030 तक, और जो वाटर हो क्लीन हो, सबके लिए अवेलेबल रहे। तो कुछ चीजें हैं जिनको अचीव करना है हमें 2030 तक। Countries are now making policies and regulation that will promote the sustainable system needed. तो हर कंट्री क्या बना रही है, पॉलिसीज बना रही है जिसके थ्रू हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट को अचीव कर पाएं 2030 तक। वैसे इंडिया भी बना रही है, इंडिया ने भी बनाया है कि भाई 2030 तक हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट अचीव करना है, उसके लिए policies and rules and regulations बनाए जा रहे हैं कि इन्वायरमेंट में क्या करना है, क्या नहीं करना है। कुछ चीज़ों पर बैन भी लगाए जा रहे हैं जो कि इन्वायरमेंट के लिए हार्मफुल भी हैं, ठीक है। All economic sector to provide secure, affordable, sustainable society economy. तो हर भी जो इकोनॉमिकल सेक्टर है, जो जिससे कि हर कंट्री रन करती है, तो उसके थ्रू सस्टेनेबल डेवलपमेंट के थ्रू हम इकोनॉमिकल सेक्टर को भी बूस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारा इकोनॉमिकल सेक्टर भी बूस्ट हो और इन्वायरमेंट भी अफेक्ट ना हो, ठीक है। हर कंट्री प्रॉस्परस हो और उस वहाँ के रहने वाले लोग भी पीस के तरह रहे, सब कुछ प्रॉस्परस होना चाहिए, ठीक है। तो ये बातें हैं सस्टेनेबल के अंदर। और ये 17 गोल्स हैं क्या, इस चार्ट के अंदर ये 17 गोल्स रखे गए हैं। इस चार्ट के अंदर ये 17 गोल्स हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट के, कि ये सारे गोल्स जो दिए गए ये सारे टारगेट्स हमें अचीव करने हैं 2030 तक। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले नो पावर्टी, मतलब कोई भी गरीबी नहीं होनी चाहिए। जीरो हंगर, मतलब भूख से कोई भी नहीं, भूखा नहीं होना चाहिए 2030 तक, सबके पास खाना होना चाहिए। गुड हेल्थ, सबके पास अच्छी अच्छे स्वास्थ्य होना चाहिए, हेल्थ होना चाहिए, सबको क्वालिटी एजुकेशन मिले। जेंडर इक्वालिटी हो वर्ल्ड के अंदर, मतलब वुमेन और मैन जो, जो दोनों जेंडर है वो इक्वल हो। क्लीन वाटर एंड सैनिटाइजेशन, ठीक है, क्लीन वाटर हो, सैनिटाइजेशन हो, सफाई हो हर जगह, ये गोल्स हैं।
अफोर्डेबल क्लीन एनर्जी, ऐसे एनर्जी होनी चाहिए जो कि अफोर्डेबल और क्लीन हो, जो कि एनवायरनमेंट को अफेक्ट ना करे, इको फ्रेंडली एनर्जी होनी चाहिए। Decent work and economic growth, हर इंसान की एक डिसेंट ग्रोथ होनी चाहिए, उसके पास नौकरी होनी चाहिए, उसके पास जॉब होनी चाहिए, ठीक है, ये भी गोल में रखा गया है। इंडस्ट्रीज, इनोवेशन, इंफ्रास्ट्रक्चर, तो नई नई इंडस्ट्रीज आनी चाहिए जिससे कि लोगों को जॉब मिले, नई नई टेक्नोलॉजी इन्वेंट होनी चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, ठीक है। रिड्यूस इनइक्वालिटीज, जो लोगों के बीच में डिफरेंस है, लोग के बीच में डिफरेंस है, चाहे वो रिलीजन के बेस पे हो, जेंडर के बेस पे हो, चाहे वो कलर के बेस पे हो, ठीक है, वो नहीं होना चाहिए लोगों के बीच में। सस्टेनेबल सिटीज एंड कम्युनिटीज, जो हमारी सिटीज होनी चाहिए वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट से बनी होनी चाहिए, कि मतलब कहीं जो सिटीज डेवलप हो रही, कोई नया सिटी बन रहा है तो वहां पे ज़्यादा भी रिसोर्सेज का लॉस ना किया जाए और उसको पॉल्यूट करने को ना हो, ठीक है, कि जो सिटीज डेवलप की जा रही नहीं उसमें पॉल्यूशन नहीं होना चाहिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट किया जाना चाहिए। रिस्पॉन्सिबल कंजप्शन एंड प्रोडक्शन, कि प्रॉपरली जो पॉपुलेशन इंक्रीज कर रही है तो हमें डिमांड के अकॉर्डिंग कितना कंज्यूम करना है, कितना प्रोडक्शन करना है, वो भी ध्यान रखना है कि कितना हमें ज़्यादा प्रोडक्ट नहीं बनाना है, ओवर कंजप्शन नहीं करना है, ठीक है, उतना ही प्रोडक्ट बनाना जितना हमारा यूज का है, जितना नीड में है। क्लाइमेट एक्शन, जो क्लाइमेट चेंज आजकल सुन रहे हो, तो क्लाइमेट चेंज के लिए भी यहाँ पे भी एक्शन लिया गया है कि जो क्लाइमेट में चेंजमेंट आ रहा है प्लांट कट करने से या इंडस्ट्रीज ज़्यादा हो जाने से, ठीक है, तो वो क्लाइमेट के लिए भी ध्यान रखा गया है। मरीन लाइफ के लिए भी ध्यान रखा गया है, ये भी कि जो मरीन लाइफ है क्लीन होनी चाहिए, ठीक है, 2030 तक जो भी गंदगी आप देख रहे सी या ओशियन में, तो जो उसके अंदर भी लाइफ है ना, क्योंकि उसके अंदर भी बहुत सारी मरीन लाइफ्स हैं जो रह रही हैं, तो वो भी क्लीन होनी चाहिए, उनकी वजह से इन्वायरमेंट अफेक्ट नहीं होना चाहिए। लाइफ एंड लैंड, हमारा लैंड पॉल्यूशन जो हो रहा है, जो लोग हम रह रहे हैं लैंड पे, तो उसको भी क्लीन रखना है, उस वहाँ के लोगों को भी अच्छे से डेवलपमेंट करना है। पीस, जस्टिस एंड स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशन, और वर्ल्ड में पीस होना चाहिए, जस्टिस होना चाहिए, ठीक है, ये सारी बातों का ध्यान रखना है। एंड पार्टनरशिप एंड गोल्स, तो हर कंट्री को एक साथ मिल के काम करने हैं और गोल अचीव करना है। ये सबसे लास्ट है कि हर कंट्रीज को साथ मिलकर काम करना है, चाहे वो 10 कंट्री मिलकर साथ काम करें, और इस सारे गोल्स को जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट ग्रुप गोल्स के अंदर रखे गए हैं, ये सारे गोल्स अचीव करने हैं। तो ये सारे गोल्स कहीं ना कहीं हमारी सोसाइटी को बेनिफिट दे रहे हैं, कहीं ना कहीं हमारे इन्वायरमेंट को बेनिफिट दे रहे हैं। तो ये गोल्स 2030 तक सारी कंट्रीज को अचीव करने टारगेट रखा गया है और बहुत सारी कंट्रीज इस पर काम कर रही हैं, policies and rules and regulations develop कर रही हैं। नाउ अब आगे चलते हैं, कुछ इनिशिएटिव लिए गए हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर, आप समझ सकते हैं कुछ स्टोरीज है यहाँ पे, ठीक है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के इनिशिएटिव लिए गए हैं। तो एक एक करके दो तीन स्टोरीज है उसको समझते हैं। When plastic were banned by the municipal corporation of Mangalore, Mangalore की जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन उसने प्लास्टिक बैन कर दी। And inventor and entrepreneur mister Awas Has found an eco friendly alternative. तो क्या किया, जब प्लास्टिक बैन कर दी गई मैंगलोर के अंदर, तो जो एक इन्वेंटर या एंटरप्रेन्योर बोले मिस्टर आवर्स को, तो उन्होंने एक अल्टरनेटिव निकाला, एक अल्टरनेटिव तरीका निकाला जो इको फ्रेंडली, जो कि इको फ्रेंडली है। He made a ten hundred percent biodegradable bag which can dissolve to hot water and decompose in the natural environment. तो मिस्टर आवर्स ने क्या किया कि भाई उन्होंने प्लास्टिक बैन कर दी गई, तो उन्होंने एक इन्वेंट किया कि एक ऐसा बैग इन्वेंट करें जो कि इको फ्रेंडली हो और पूरी तरह से इन्वायरमेंट में डिकम्पोज हो सके। तो इको फ्रेंडली होगा, डिकम्पोज हो जाएगा, इन्वायरमेंट को अफेक्ट नहीं करेगा। तो ये इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर, ठीक है। And this now being used in many countries is going to help the environment. बिल्कुल, जब सस्टेनेबल डेवलपमेंट करेंगे तो इन्वायरमेंट को हेल्प मिलेगा, इन्वायरमेंट हार्म नहीं होगा, ठीक है। तो ये एक स्टोरी थी। नाउ एक और स्टोरी है। Another innovation idea was to stop the use of plastic spoons, forks, ठीक है। तो भाई एक और आइडिया था जिसमें कि जो प्लास्टिक स्पून्स या स्पोक फॉक्स होते हैं ना, जो यूज किए जाते हैं, वो कहीं ना कहीं प्लास्टिक हमारे एनवायरनमेंट को हार्म करती है, हार्म करती है, क्योंकि प्लास्टिक इजीली डिकम्पोज नहीं होती इन्वायरमेंट में, काफ़ी टाइम लग जाता है उसको डिकम्पोज होने में, और वो भी होगी कि नहीं होगी ये भी पता नहीं, ठीक है। तो Narayana <clears throat> Pispati made a edible cutlery out of grains. उन्होंने क्या किया, कटलरी बनाई किसके, ग्रेन्स के थ्रू, मतलब जो हमारे अनाज होते हैं। This spoon can be eaten even if they are not eaten, they will be easily decompose in the soil enriching it, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, जो प्लास्टिक के स्पून्स या फोक्स आ रहे थे उनको किससे रिप्लेस कर दिया, ग्रेन के स्पून से, मतलब अनाज के थ्रू, अनाज से बनाया गया स्पून, ठीक है। और वो क्या हो सकते हैं, वो उसको कोई खा भी सकता है क्योंकि अनाज तो खाया भी जा सकता है, और इजीली इन्वायरमेंट में क्या हो जाएगा, डिकम्पोज हो जाएगा, डिग्रेडेबल हो जाएगा, ठीक है। और डिकम्पोज होने तो सॉइल तो क्या होगी, न्यूट्रिशन मिलेगा। तो एक ये भी इनिशिएटिव लिया गया सस्टेनेबल डेवलपमेंट का, तो इससे भी इन्वायरमेंट प्रोटेक्ट किया जा रहा है। एक और इनिशिएटिव है जो कि हमारे रेलवे ने लिया, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने एक इनिशिएटिव लिया है यहाँ पे, ministry of railways taken initiative कि उन्होंने क्या किया, जो हमारी ट्रेन्स के अंदर बच्चे, जो ट्रेन्स में चाय मिलती है वो कप्स में मिलती है, प्लास्टिक कप में मिलती है, तो प्लास्टिक कप्स की जगह किसमें, कुल्हड़ में, ठीक है, कुल्हड़्स। जो कुल्हड़्स किसके होते हैं, जो कि किससे बने होते हैं, मिट्टी से बने होते हैं, जो कि मिट्टी से बने होते हैं, उनको बेचना चालू, उस, उसमें चाय देना चालू किया। तो उससे क्या होगा, जो कुल्हड़ होते हैं वो आसानी से डिग्रेडेबल हो जाते हैं और इको फ्रेंडली भी होते हैं, ठीक है, उससे हमें नुकसान भी नहीं होगा, इन्वायरमेंट को नुकसान भी होगा। तो ये इनिशिएटिव इंडियन रेलवे ने लिया, Varanasi and Raebareli where they introduce a clay kulhads, clay मतलब हमारी मिट्टी के कुल्हड़्स, ठीक है, To replace the plastic and paper cups to bring back the taste of tradition, क्योंकि पहले इंडिया में ट्रेडिशन क्या था भाई, मिट्टी के बर्तन में खाना खाया जाता था, चाय पी जाती थी, ठीक है, तो मिट्टी के बर्तन में होता था, वो कहीं ना कहीं वो ट्रेडिशन गायब हो गया था। तो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने वो इनिशिएटिव लिया कि ट्रेडिशन वापस लाते हैं, और जो ट्रेडिशन मिट्टी के बर्तनों में खाना खाने का था हमारा, उसको वापस लाके उन्होंने क्या किया, इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट किया, और जो कप्स थे, पेपर्स थे जिसके अंदर वो टी सेल हो रहा था, उसको रिप्लेस कर दिया। The major advantage gained by the using kulhads, reducing cutting of tree for making paper. बिल्कुल, जो कप बनने थे, कप भाई किससे बनेंगे, पेपर को कट कर, ट्रीज को कट करने से बनते हैं, पेपर वहां से आता है, तो ट्री कट होना बंद हो गया, ठीक है। जॉब क्रिएशन फॉर पॉटर्स, तो इकोनॉमिक ग्रोथ भी हुआ कि जो कुल्लर्स बना रहे थे उनकी जॉब क्रिएशन भी, क्योंकि मार्केट में डिमांड आ गई, ठीक है। Which contributes to economy, economy में बिल्कुल जॉब क्रिएशन होने लगी, इकोनॉमी में बूस्ट होगा। रिड्यूस प्लास्टिक वेस्ट, जो प्लास्टिक वेस्ट आ रहा था उसको रिड्यूस कर दिया। तो ये कुछ सस्टेनेबल डेवलपमेंट के इनिशिएटिव लिए गए। तो ऐसे ही आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि भाई राइट दी वन इनिशिएटिव, ठीक है, राइट दी वन इनिशिएटिव, तो आप इन तीनों में से कोई भी इनिशिएटिव लिख सकते हैं या आप खुद का भी इनिशिएटिव बना के लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए सस्टेनेबल प्रोसेस देखिए अब क्या है, सस्टेनेबल प्रोसेस के अंदर क्या है, some practice such as organic farming, vermicomposting, rain water harvesting are being used to preserve environment. Sustainable process क्या है, देखिए जब भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता है तो हमें उस तरह का प्रोसेस यूज करना पड़ता है कि जो कि हमारे एनवायरनमेंट को हार्म ना करे, जो कि हमारे एनवायरनमेंट को हार्म ना करे। तो जैसे कि यहाँ पे लिखा है some practices such as organic farming. Organic farming एक ऐसी फार्मिंग होती है जहां पे हम केमिकल्स का यूज नहीं करते, जहां पे हम केमिकल का यूज नहीं करते तो उससे क्या होता है कि हमारी सॉइल डिग्रेड नहीं होती है। Vermi composting, rain water harvesting, तो रेन वाटर के थ्रू हम हार्वेस्ट करते हैं, रेन वाटर को कंजर्व करते हैं एक जगह रिसोर्सेज, ठीक है, और उसके थ्रू हम जो भी क्रॉप्स ग्रोइंग कर रहे हैं, जो भी खेती कर रहे हैं, are being use to help preserve environment. और ये सारी चीजें क्या करती है, हमारे एनवायरनमेंट को प्रिजर्व करती है। तो हम रिसोर्सेज का यूज बड़े अच्छी तरह से कर रहे हैं, ठीक है। तो यहां पे पढ़ते हैं, देखिए कॉन्सेप्ट है, organic farming is where farmers don't use chemicals, pesticides and fertiliser to increase their production. Organic farming वो होती है जहां पे फार्मर्स केमिकल का यूज नहीं करते हैं अपने प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए। तो इससे क्या हो रहा है, एनवायरनमेंट सॉइल का नहीं हो रहा है, रिसोर्सेज जो हमारे वो सेफ है, ठीक है, सॉइल डिग्रेड नहीं हो रही है क्योंकि केमिकल यूज करने से सॉइल डिग्रेड हो जाती है। They use organic and natural fertiliser such as cow dung to help the growing crops, बिल्कुल।
तो वहां पे ऑर्गेनिक फार्मिंग के अंदर जो फार्मर्स हैं वो ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर का यूज कर रहे हैं, जैसे काव का डंग, तो वो हमारी क्या करती है, क्रॉप्स को ग्रो करने में बहुत हेल्प करती है, ठीक है। This helps in the better quality chemical free crops while at the same time maintaining the soil quality. बिल्कुल कि भाई जो क्रॉप हो रही है वो अच्छी क्वालिटी की होगी और हमारी सॉइल की क्वालिटी भी मेंटेन रहेगी, हमारी सॉइल की क्वालिटी भी मेंटेन रहेगी। This is a true example of sustainable development. बिल्कुल ये एक एग्जाम्पल है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कि इसमें क्या क्या हो रहा है, तो हमारे रिसोर्सेज भी प्रोटेक्ट हैं, हम इन्वायरमेंट को हार्म भी नहीं कर रहे हैं, ठीक है, हमारे फ्यूचर आने वाली जनरेशन भी उस रिसोर्सेज का यूज़ कर पाएगी क्योंकि वो सॉइल अच्छी रहेगी, न्यूट्रिशन रहेगा उस सॉइल सॉइल में, ठीक है, जो उसमें न्यूट्रिशन डिग्रेड हो रहे थे केमिकल की वजह से वो नहीं होगा। Where we are not only using the earth resources but also preserving the future for generation. बिल्कुल हम यहाँ पे अर्थ के रिसोर्सेज तो कर रहे हैं, जो नेचुरल रिसोर्सेज हमें मिल रहे हैं उनका यूज भी कर रहे हैं और हम जो रिसोर्सेज उनको प्रिजर्व भी कर रहे हैं फॉर our future generation. तो उसी को हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट भी कहते हैं कि preserving of natural resources for the our future generation is called, ठीक है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट। क्लियर, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। तो I think ये क्लियर हो गया होगा आपको प्रोसेस। नाउ अब हमारे पास क्या आता है, अब हमारा रोल क्या है बेटा, अब हमारा रोल टुवर्ड सस्टेनेबल, सस्टेनेबल के का क्या रोल है कि हमें कैसे सोसाइटी में कैसे हम चेंज करेंगे, हमारा रोल क्या है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको भी। Sustainable development can actually happen when only each one of us works toward it. देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट अगर अचीव करना है तो हम सबको मिलके काम करना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि एक इंसान करता रहेगा तो अचीव हो जाएगा, नहीं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट को अगर अचीव करना है तो हम सबको मिलके काम करना पड़ेगा उसके टुवर्ड, ठीक है। We have to become responsible environment citizen who can protect the environment through their through own effort. तो हमें एक बहुत ही बहुत ही रिस्पॉन्सिबल सिटीजन बन के रहना पड़ेगा जिससे कि हम इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट कर सके। तो हमारे कुछ कुछ रोल्स होंगे जो हमें निभाने पड़ेंगे, ठीक है, हमारा अगर हमको अपना सस्टेनेबल डेवलपमेंट अचीव करना है इन्वायरमेंट में, ठीक है। चलिए इसमें कुछ पॉइंट्स हैं। सबसे पहले तो क्वालिटी एजुकेशन, मतलब लोगों के बीच में क्वालिटी एजुकेशन होनी चाहिए। जब क्वालिटी एजुकेशन होगी तो अवेयरनेस होगी हर चीज़ की, क्योंकि अवेयरनेस कहाँ से आएगी, जब कोई एजुकेटेड नहीं होगा तो उसको एनवायरनमेंट के बारे में अचीव कहाँ से आएगी अवेयरनेस। तो अवेयरनेस लाने के लिए हमें क्वालिटी एजुकेशन देना पड़ेगा। Education is the most important factor of sustainable development. Children who have gone to school will be able to do job so they can take care of themselves, their families. बिल्कुल ठीक है कि भाई जो स्कूल जाते हैं बच्चे वो बाद में आगे चल के जॉब करेंगे, पढ़ेंगे लिखेंगे तो जॉब करेंगे, ठीक है। तो सस्टेनेबल डॉक्यूमेंट, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर इकोनॉमी भी ग्रोथ करेगी, ठीक है। जब लोग पढ़ेंगे, जॉब्स बनेंगी तो इकोनॉमी ऑटोमेटिक ग्रो करने लगेगी, सबको पैसा पैसा कमाने लगेंगे, मार्केट में जॉब क्रिएट हो जाएगी।
Education helps us become aware of the role as a responsible citizen. बिल्कुल, जो ब-, जो इंसान एजुकेटेड होता है उसको अपना रोल पता होता है कि उसका रोल इन्वायरमेंट या किसी रिस्पॉन्सिबल सिटीजन के तौर पे क्या रोल है उसका। तो we should use the facilities present in the our areas. तो हमें बिल्कुल जो फैसिलिटीज हमें प्रेजेंट है उसका यूज करना चाहिए। Take our friends to school, बिल्कुल हमें अपने फ्रेंड्स को बोलना चाहिए, जो फ्रेंड्स स्कूल जाने से मना करते हैं तो अपने दोस्तों के स्कूल ले जाना चाहिए, बोलना चाहिए कि चलो स्कूल चलो, पढ़ाई करो, एजुकेशन लोगों में अवेयरनेस करनी चाहिए। हेल्प फ्रेंड्स टू स्टडी, बिल्कुल अपने दोस्तों की हेल्प करनी चाहिए पढ़ाई में। Stop friends from dropping out of school, तो अपने फ्रेंड्स को मोटिवेट भी करना चाहिए। जैसे विलेज एरियाज में होते हैं कि बच्चे स्कूल नहीं जाते हैं पढ़ने, ठीक है, तो कुछ बच्चे बहुत होते हैं पढ़ने वाले, इंटरेस्टेड होते हैं पढ़ाई में, तो वो बच्चे और भी दूसरों को मोटिवेट करते हैं कि चलो पढ़ाई करो, पढ़ाई करोगे तो ये ये फ्यूचर तुम्हारा होगा, तुम क्या-क्या कर सकते हो पढ़ाई के थ्रू। तो क्वालिटी एजुकेशन भी एक हमारा रोल है जो कि हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट को अचीव करने में हेल्प करेगा, ठीक है। Next, clean water and sanitization, यही गोल्स हैं कि भाई जो वाटर होना चाहिए क्लीन होना चाहिए, साफ सफाई होनी चाहिए, ये भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट का एग्जाम पॉइंट है, ठीक है, कि रोल है कि भाई जब भी हम देखें कि हम अपने घरों में स-, सफाई रखें, अगल बगल सफाई रखें और पॉल्यूटेड ना करें वाटर को, जो क्लीन वाटर हमारे पीने के लिए है, ठीक है, तो वाटर की क्लीनिंग और सैनिटाइजेशन होना चाहिए। तो लोगों को अवेयर भी करना है क्लीनिंग से लेके, क्योंकि इंडिया में क्लीन इंडिया ग्रीन इंडिया नाम का कैंपेन भी चलता है, क्लीन इंडिया, तो वहां पे अवेयरनेस कर रहे हैं लोगों में कि सफाई रखो, सफाई रखोगे तो क्या होगा, इन्वायरमेंट को कितना इफेक्ट होगा, ठीक। चलिए, अफोर्डेबल क्लीन एनर्जी, बिल्कुल ऐसी एनर्जीज का यूज करना चाहिए जो कि हमारे एनवायरनमेंट को ज्यादा हार्म ना करे, जैसे सोलर पावर हो गया, ठीक है, solar power is the affordable energy और जो क्लीन एनर्जी है जो कि हमें नेचुरल रिसोर्सेज से मिल रही है और ना कभी खत्म होने वाली एनर्जी है, ठीक है, तो ऐसी एनर्जीज का यूज करना चाहिए कि जो पॉल्यूशन क्रिएट ना करे, जैसे सोलर, सोलर पावर, ठीक है, सोलर पावर जो होती है वो पॉल्यूशन क्रिएट नहीं करेगी, ठीक है। और बाकी ज-, कई जगह से, जैसे कि अगर हम बात करें न्यूक्लियर पावर प्लांट से, वहां से एनर्जी क्रिएट होती है, वहां पे न्यूक्लियर वेस्ट भी बनते हैं जो कि इन्वायरमेंट को हार्म करते हैं। थर्मल पावर प्लांट में भी क्या होता है बच्चों कि वहां पे कोयले का यूज किया जाता है, कोल्स का, तो वहां पे बेटा क्या होता है, पॉल्यूट होता है क्योंकि गैसेस निकलती हैं। तो हमें अफोर्डेबल और क्लीन एनर्जी का यूज करना चाहिए, ठीक है। चलिए, now decent work and economic growth, तो वी कैन डिसेंट वर्क, एक अच्छा काम और इकोनॉमिक ग्रोथ, अपनी खुद की एक अच्छा काम और इकोनॉमिक ग्रोथ करनी चाहिए। Study and find good job to take care of our self and family, बिल्कुल पढ़ाई करो और एक अच्छी जॉब पाओ जिससे कि आप अपनी केयर भी कर पाओ, अपनी फैमिली की भी ग्रोथ कर पाओ, क्योंकि अगर आप पढ़ के जॉब करोगे तो अपनी भी ग्रोथ करोगे और फैमिली की भी ग्रोथ करेंगे। Work hard and contribute society, बिल्कुल वर्क हार्ड करना चाहिए और सोसाइटी में भी अपना कंट्रीब्यूशन देना चाहिए। अगर आप पढ़े लिखे हो तो जरूर से जरूर आपको सोसाइटी में कंट्रीब्यूशन देना चाहिए।
Learn and develop skill so that we get added value in our community. और हमको पढ़ाई करनी चाहिए, कुछ स्किल करनी, स्किल का यूज करके हमें अपनी सोसाइटी को भी डेवलप करने में हेल्प करना चाहिए, ठीक है। तो भाई अगर आप स्किल सीखेंगे तो खुद ब खुद खुद को भी डेवलप करेंगे, अपने अगल बगल के लोगों को भी डेवलप करेंगे। अब ये फैक्टर है रिड्यूस इनइक्वालिटीज। तो reduce inequalities we can be helpful to one another. बिल्कुल लोगों के बीच में जो इनइक्वालिटीज है उसको कम करना पड़ेगा, लोगों को बताना पड़ेगा कि हम सब एक ही हैं, हमारे बीच में कोई भी डिफरेंस नहीं है, ना जेंडर का, ना कास्ट का, ना रिलीजन का, ना कलर का, ठीक है, ना रेसेस, रेस का। बी फ्रेंडली विद एवरीवन, अगर हम सबके साथ फ्रेंडली रहेंगे। इंक्लूड एवरीवन वाइल वर्किंग और प्लेइंग, बिल्कुल लोगों को आपको जब आप कुछ काम सीख रहे हो या काम कर रहे हो तो लोगों को भी इंक्लूड करना चाहिए, लोगों को भी काम सिखाना चाहिए। या आप खेल रहे हो या प्ले कर रहे हो तो आपको एक एज अ सोसाइटी, एक गुड सिटीजन, आपको लोगों से इंडल्ज रहना चाहिए, लोगों से बातें करनी चाहिए, उनके बीच में अवेयरनेस फैलानी चाहिए। Help others by including everyone whether they are small, big, girl, boy, belong to class और कास्ट। तो हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि हम भाई इस कास्ट से बिलोंग करते हैं, हम बॉय हैं, हम गर्ल हैं, ठीक है, हमारा कलर साफ है, ये इसका काला है। तो हमें ये सब इनइक्वालिटीज़ हैं जो हमारे सोसाइटी में डिफरेंस कर रही हैं, एक अच्छा ह्यूमन बनने से, रिस्पॉन्सिबल सिटीजन बनने से रोक रही हैं। तो आप इन सारी इनइक्वालिटीज़ को जो है उसको ओवरकम करके आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट अचीव कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर हम ये सोच रखेंगे, हम गलत सोच रखेंगे, हम डिफरेंस की सोच रखेंगे, तो हमारी आने वाली जनरेशन पे भी वही थिंकिंग, वही थॉट उस पर भी ट्रांसफर होंगे, ठीक है। तो आने वाली जनरेशन भी खराब होगी, तो हमें अपनी सोच को बदलना पड़ेगा। Now next, sustainable cities and communities. बिल्कुल सिटीज और जो कम्युनिटीज उनको सस्टेनेबल होना पड़ेगा कि जो भी हम चीज यूज कर रहे हैं उनको हमें प्रोटेक्ट करना है और ऐसा बनाना है, डेवलप करना है कि जहां पे एनवायरनमेंट का हार्म ना हो और कम से कम नेचुरल रिसोर्सेज का यूज हो। Save energy by use by switching off lights, fan when not in use. Use natural light as much as possible. Use energy efficient LEDs appliances. तो आपको ऐसे एनर्जीज का देखो, सेव इलेक्ट्रिसिटी, सेव अर्थ, क्योंकि एनर्जी का भी वेस्ट नहीं होना चाहिए, ठीक है। और कुछ ऐसे अप्लायंसेज यूज करने चाहिए जो कि एनर्जी एफिशिएंट हो, जो कि हार्म ना करे एनवायरनमेंट को, ठीक है। Use natural light as much as possible, बिल्कुल नेचुरल लाइट जो कि हमारा सन है, एक नेचुरल सोर्स है लाइट का, तो वो अगर उसका ज़्यादातर यूज़ किया जाता है गाँव में, ठीक है, गाँव में से तो होता नहीं है, तो उसका यूज़ ज़्यादा करना चाहिए। प्रोटेक्ट लाइफ बिलो वाटर, जो हमारी मरीन लाइफ है उसको प्रोटेक्ट करना चाहिए। प्रोटेक्ट लाइफ ऑन लैंड, कि भाई जो मरीन में लाइफ है, मतलब जो ओशियन या सी में रहने वाले मछली है, जो भी आपके ऑर्गेनिज्म है, जो भी मरीन में रहते हैं, तो उनको भी प्रोटेक्ट हमें करना चाहिए कि वहाँ पे हम पॉल्यूशन ना फैलाएं, ठीक है, वहाँ पे जाके गार्बेज डंप ना करें। तो आप ये सारी बातों का ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। प्रोटेक्ट लैंड ऑफ लाइफ, बिल्कुल जहां हम रहते हैं वहां पे हमें ज़्यादातर पॉल्यूशन नहीं करना चाहिए, लैंड पॉल्यूशन नहीं करना चाहिए, प्लांट्स को कट नहीं करना चाहिए, ट्रीज को नहीं कट करना चाहिए, ठीक है।
और ऐसा अनस्टेबल कल्टीवेशन नहीं करना चाहिए जिससे कि हमारी सॉइल हमारी क्या हो, खराब हो, ठीक है, कल्टीवेशन ऐसा भी नहीं करना चाहिए। तो ये पॉइंट्स हैं। और रिस्पॉन्सिबल कंज्यूमर एंड प्रोड्यूसर, एक हमें रिस्पॉन्सिबल कंज्यूमर और प्रोड्यूसर भी बनना चाहिए। तो we can become a responsible about own environment, तो हम अपने एनवायरनमेंट के बारे में खुद रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं। Reusing paper, glass, plastic, water, ऐसा नहीं है कि आप बार बार ज़्यादा से ज़्यादा प्लास्टिक हमें प्रोड्यूस करनी है, ऐसा नहीं, प्लास्टिक को रीयूज किया जा सकता है, जिन चीज़ों को रिसाइकल या रीयूज किया जा सकता है। Taking cloth bag to the market, carrying fruits and vegetable, बिल्कुल जो प्लास्टिक बैग्स बैन कर दिए गए हैं, बैन कर दिए जाने चाहिए कि लोगों को क्लॉथ वाले जो बैग्स है उनको मार्केट ले जा जाके वेजिटेबल्स और क्लॉथ, वो वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स खरीदने चाहिए। Donate thing we do not use such as cloth, book, furniture, food, बिल्कुल जो चीज़ हमारे काम के लिए हमें उसको डोनेट करने देना चाहिए जिनके दूसरों के काम आ जाए। Buy and eat seasonal fruit and vegetables from the local grocer growers, बिल्कुल कि भाई जो हमारे लोकल <clears throat> मार्केट में लोग होते हैं उनसे सामान खरीदना चाहिए। उससे क्या होगा कि भाई उनकी इकोनॉमिक ग्रोथ होगी तो हम हम पूरी कंट्री की इकोनॉमिक ग्रोथ होती है, ठीक है, तो वहाँ से सामान खरीदना चाहिए। तो लोकल फॉर वोकल, ठीक है, वोकल फॉर लोकल का एक कैंपेन चला था इंडिया में कि हमें लोकल सामान जो इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग सामान है उनका यूज़ ज़्यादा करना है, तो ऐसे करना चाहिए तो हमारी कंट्री ग्रोथ होगी, इकोनॉमिक ग्रोथ होगा, ठीक है। Repair leaking taps, pipes to avoid water wasting, बिल्कुल वाटर वेस्ट नहीं करना चाहिए कि जहाँ पे टैप लीक हो रहा हो, जहाँ वाटर वेस्ट हो रहा हो तो उसको प्रोटेक्ट करो कि भाई वाटर वेस्ट ना हो। Sort treat garbage before disposing, तो गार्बेज को डिस्पोज करने से पहले हमें एक डंपिंग यार्ड्स बनाने चाहिए कि कहाँ पे गार्बेज डिकम्पोज करना है, कहाँ पे गार्बेज डालना है, ठीक है, और उसको ट्रीट करना है, ठीक है। चलिए, तो ये था हमारे Green skills की यूनिट में। तो बहुत ही सिंपल है, सिंपल है कि आप थोड़ा बहुत जियोग्राफी के अंदर पढ़े होंगे, आपने सारी चीज़ें पढ़ी होंगी, तो आप इस एग्जाम में आपको तीन से चार मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे इससे। अगर आप ये यूनिट अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपके तीन से चार मार्क्स पक्के हो जाएंगे, ठीक है। चलिए, तो स्टूडेंट अगर क्लास पसंद आती है तो लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, और ऐसे ही I T four zero की क्लासेस और भी मिलती रहेंगी, ठीक है। तो अगली क्लास में मिलूंगा आपको इस यूनिट के क्वेश्चंस के साथ जो कि हमारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, और इसको लाइक जरूर करना, सब्सक्राइब करना और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर देना। Bye bye, take care students.